तेरा भजन करूँ।
जितना इसे समझाऊं, जितना इसे।
जया किशोरी कब-किससे करेगी शादी, एक कथा का इतनी लेती है पैसा, जानिए पूरी जानकारी। लोगों मार्गदर्शक देने वाले गुरुओं में कई कथावाचक हैं जो प्रभावित कर रहे हैं। उनके फॉलोअर्स बहुत है। देश के इन्हीं सबसे चर्चित कथावाचकों में जया किशोरी भी एक नाम है, जिनके फॉलोअर्स बहुत है। जया किशोरी देश में एक लोकप्रिय नाम है, जो किसी पहचान की मोहताज नहीं है। जया किशोरी अपनी कथा के साथ साथ अपनी मोटिवेशनल वीडियो भी देती हैं। जया किशोरी की लोकप्रियता चरम पर। जया किशोरी की कथा सुनने के साथ इन दिनों उनकी सोशल मीडिया पर भी खूब चर्चाएं भी है। चाहे यूट्यूब हो या फिर फेसबुक या फिर आप इंस्टाग्राम सोशल मीडिया के अलग अलग प्लेटफॉर्म पर जया किशोरी की फैन फॉलोइंग जबरदस्त है। इसी वजह से लोग जया किशोरी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना चाहते हैं। जया किशोरी का यूट्यूब चैनल। बता दें कि जया किशोरी का यूट्यूब चैनल भी है। उनकी कथा और उनकी स्पीच के वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हैं। उन्हें सोशल मीडिया पर काफ़ी पसंद किया जाता है। लोग जया किशोरी के नए नए भजनों और कथाओं के वीडियो सुनते रहते हैं। हमेशा से ही लोगों में जया किशोरी के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने के लिए उत्सुकता देखी जाती है। जया किशोरी एक कथा की फीस। एक कथा के लिए जया किशोरी कितने रुपए लेती हैं? जानकारी के अनुसार जया किशोरी एक कथा कहने के लिए नौ लाख पचास हजार फीस लेती हैं। वो अपनी फीस का आधा हिस्सा धार्मिक इवेंट से पहले ले लेती हैं और बाकी का आधा हिस्सा कथा पूरी होने के बाद लेती हैं। अब ये जानते हैं कि आखिर जया किशोरी अपनी कमाई का क्या करती हैं। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि जया किशोरी अपनी कमाई हुई रकम का बड़ा हिस्सा दान कर देती हैं। जी हाँ, वह नारायण सेवा संस्थान को अपनी कमाई का बड़ा हिस्सा दान करती हैं। नारायण सेवा संस्थान दिव्यांग लोगों की सेवा और देखभाल करता है। यहाँ दिव्यांगों को आर्थिक मदद, रोजगार, खाने पीने और इलाज के लिए मदद की जाती है। इसके अलावा जया किशोरी सामाजिक कार्यों के लिए भी पैसे देती हैं। जया किशोरी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और वृक्षारोपण में भी हमेशा पैसे दान देती हैं। जया किशोरी कब-किससे करेगी शादी? जया किशोरी से लोग शादी से जुड़ा सवाल पूछते हैं। बता दें कि अभी जया किशोरी शादीशुदा नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि वो शादी नहीं करेगी। एक बार जया किशोरी ने कहा था कि वो साध्वी या संत नहीं है, वो एक आम इंसान की तरह हैं, इसलिए वे एक आम लड़की की तरह शादी भी करेगी। लेकिन उनका ये भी कहना है कि वो ताउम्र भक्ति के मार्ग को नहीं छोड़ेंगी।
समय आने पर वो विवाह जरूर करेगी। अगर वो शादी करेगी तो कोलकाता में करेगी। ये उनके लिए सबसे अच्छा रहेगा, क्योंकि ऐसे में वो जब चाहे अपने माता पिता की देख रेख कर सकती है। जया किशोरी कौन है? तेरह जुलाई उन्नीस सौ पचानवे को जन्मी जया किशोरी कोलकाता से आती हैं। जया किशोरी ने बहुत छोटी उम्र में ही अध्यात्म का रास्ता चुन लिया था, जिसकी वजह से कम उम्र में ही वह भजन और कीर्तन में हिस्सा लेने लगी। जब जया किशोरी की उम्र दस वर्ष की थी, तभी से ही वह धार्मिक कार्यक्रम करती आ रही हैं। जया किशोरी अपनी कथा के लिए देश से लेकर विदेशों में प्रसिद्ध हैं। उन्होंने देश के साथ विदेशों में भी श्रीमद् भागवत और नानी बाई का मायरा की कथा की है। जया किशोरी की कथा सुनने के लिए हजारों में नहीं लाखों की संख्या में लोग आते हैं।